हेलो विल्कम टूए स्टेटी क्लास से साथ सभी का स्वागा था मेरे इस यूट्यूब चैनल में तो यहां पर मैं क्लास 10 NCRT मैच्बूक के साइड शॉलिशन अपलोड कर चुकी हूं फिर से नहीं वीडियो बना रही हूं क्लास 10 से हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बिल आइटन को जरूर प्रेस कीजिए तो चलिए आगर पढ़ते हैं तो अब हमें लोग देहेंगे एक्सरसाइज 2.1 और 2.2 तो सबसे पहले एक्सरसाइज 2.1 देखते हैं इंपॉर्टन हो नहीं है रेकिन है आप लोग के बुप में तो देहना तो बनता है तो सबसे पहले यहां पर मैं कुछ जानकार ही नहीं जोंगी इस एक्सरसाइज को सुरूगाने से पहले लेकिन जब उन लोग एक्सरसाइज 2.2 बनाएंगे तो आप लोग को पता चल जाएगा कि इस चिप्टर में है क्या हमें क्या समझना है तो चलिए अब एक्सरसाइज की तरफ आगे बढ़ते हैं इससरस 2.2 सुरू करने से पहले मैं कुछ बेसी जानकारी देने वाली हूँ ठीक है तो पोशन नबर वन में कहा गया है किसी बहुपर पी एक्स के लिए य बराबर पी एक्स के ग्राफ नीचे आक्रिती 2.10 में दिया है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं प्रते किस्तिति मे पी एक्स के सुन्यांकों की सहिंख्या ग्याद कीजिए सुन्यांकों की सहिंख्या ग्याद करना है हमें वह भी ग्राफ देख कर चिक है तो आप लोग के मन में बहुत सारी सवाल होंगे कि सुन्यांक क्या है और हमें ग्राफ देखर कैसे बता चलेगा कि सुन्यांकों की सहि तो April 3 उन्हें बताईए, देखिए, यहां पर दो रेखाए है, Y की रेखा और X की रेखा, Y और Y बटे की रेखा और X की रेखा, X एक्स बटे की रेखा तो जितनी बार graph में कोई अन्य रेखा, X और X की रेखा को तच करेगी, स्पर्स करेगी, छुएगी उतनी ही सुन्यांको की सेंख्या होगी तो देखिए, section number 1 में graph की तीसरी रेखा ने X की रेखा को एक बार भी स्पर्स नहीं किया है, तो इसमें सुन्यांक नहीं होगा, यानि सुन्यांक की सेंख्या दिर होगी लेकिन graph 2 में देखिए, एक बार स्पर्स किया है X की रेखा को, मैं बट सुन्जा दियू दो रेखा होती है, हमारे पास graph की रेखा, एक Y की रेखा और एक X की रेखा, Y बटे और X बटे और X ठीक है एक प्लस होता है, एक मैनिस होता है, वह आप लोगों पता है, अच्छा graph हम लोग चेप्टर 3 में अच्छे से देखेंगे, लेकिन अभी सिर्फ इतना समझ लेजिए, यह X की रेखा है, वह Y की रेखा है अब जो तीसरी रेखा है, देखें तीसरी रेखा कुछ इस तरह से है, अब देखें, इस तीसरी रेखा ने X ठी रेखा को यहां पेस पर्स किया है यानि सुन्याम की संख्या कितनी हो जाएगी सुन्याम की संख्या बराबर एक हो जाएगी ठीक है एक तो उसी तरदा सेक्षिन नमबर च्री में तीजरी रेखा में एक्स की रेखा को तीन बच हुआ है तो section number 3 cancer 3 हो जाएगा, section number 4 cancer 2, section number 5 cancer 4 हो जाएगा और section number 6 cancer 3 होगा, ठीक है, यह था exercise 2.1, कुछ भी समझे ने लाइक तो था नहीं, अब exercise 2.2 की तरब बढ़ते हैं, ठीक है, आप लोग देखिए क्या है exercise 2.2 में, देखिए, इसमें कहा गया है, section number 1 में कहा गया है कि निवने दुखार बहुपदों के सुन्याम्त ग्याद कीजिए, यहाँ पर हमें सुन्याम्त ग्याद कर रहा है, दुखार बहुपद दिया गया है, जितने भी समिटारन आप लोग देख रहे हैं, वो बहुपद है, और वो बहुपद परता है, कि हम लोग क्लास 8,9 से पढ़ते आरें कि बहुपद क्या है, लेकिंड़ ग्याद बहुपद, यह कैसा बहुपद हो, तो देखिए, दोग्याद बहुपद को समझें के कैसे, देखिए, और एक बहुपद का, किसी भी बहुपद का स्टैंडर्ड फॉर एक बहुपत कहलाता है और यह बहुपत का standard form है किसी भी बहुपत को solve करने से पहले हमें उसे standard form में लाना पड़ता है अगर हम standard form में लाए दिना में उसे solve करेंगे तो वो solution कलत होगा अब देखें दुर्धार बहुपत को पहचानने के लिए हम दोग देखेंगे कि किसी भी समिकर्ण में सबसे जादा अधिक्तम मान square का होगा तब ही वो बहुपत का रहा देख लिए यहां पर मालेते square बठा देखेंगे ठीके ax square प्लस by प्लस c बागर 0 यह दुर्धार बहुपत काला है क्योंकि इस बहुपत में उसका सबसे अधिक्तम मान square है अगर लेकिन देखेंगे अगर ax square प्लस by q q प्लस c बराबर 0 तो यह जो बहुपत है यह दुर्धार बहुपत नहीं कहलाएगा क्योंकि इसका अधिक्तम मान to cube है ठीक है तो यह दुर्धार बहुपत कहलाएगा ना कि यह ठीक है यह आप लोगो समझ में आजाना चाहिए आप समझ में आ भी चुका होगा और प्रॉब्लम होता है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कीजिए ठीक है तो यह भेलाएगा दुर्धार बहुपत और दुर्धार बहुपत को समझने के लिए हमारे पास अच्छा सा ट्रिक है कि हम देतेंगे कि उस बहुपत में सबसे ज्यादा अधिक्तम मान स्क्वाय राती नहीं और सक्वायर से ज़्यादा होता है तो वह दुर्धार बहुपत नहीं है घए अब चलिये अब एक्से साइज की तरब बढ़ता है कोशन को अपर सरी से पढ़िए तो नीमने दुईभार बहुपदों के सुन्यांग दिखी है हाँ पर कोशन नमबर वन में 6 कोशन है 6 सिल्सन है तो जितने भी बहुपद है सभी दुईभार बहुपद है सबसे पहले सुन्यांग गयाद करना है ठीक है तो पहले सुन्यांग गयाद कर लेता है फिर आगे कोशन को पढ़ेगे तो x square minus 2x x square minus 2x और minus 8 अब देखें मैंने जैसे कि बता है कि standard form क्या होता है अब देखें इसमें अंतर कीजिए तो यह बहुपत बिल्कुल उस बहुपत के बराबर है यहीं यह standard form में है हमें कुछ करने की जड़त नहीं है तो अब देखें हम लोग इसको swap करेंगे आप लोग class एक राइं में बना चुके होंगे किसे भी समय करने को यह बहुपत को solve करने के लिए अगर 3 पद हमारे पास है तीन पद हमारे पास है तो हम क्या करते है बीच वाले पद को मंध्यपक बिभग करते है यानि माइनस 2x को हम लोग 2 संख्या में बिभाजित करेंगे अब 2 संख्या क्या होगी है हमें कैसे पटा चलते हैं हम लोग क्या करते हैं मैं ax² को c के साथ गुना करतें ठीक है x² को माइनस 8 के साथ गुना करेंगे तो माइनस 8x² अब इसको ऐसे दो बागो में विभाजित करना है हमें यानि minus 8x square को ऐसे दो भागों में भी भाज़ित करेंगे जिसको गुना करके minus 8x square आना चाहिए और plus या फिर minus करके minus 2x आना चाहिए तो क्या करेंगे 4x और 2x 4x और 2x को गुना करते हैं तो 8x square आएगा ठीक है 4x से minus 2x करेंगे तो minus 2x आएगा मैंने क्या खा ऐसे तो भागों में भी भाज़ित करेंगे जिससे गुना करने पर 8x square आएगा और plus या minus करने पर minus 2x आएगा तो अब x square को x square लिखेंगे और minus 2x को plus 2x और minus 4x minus 8 minus 2x को plus 2x minus 4x कर जेए गुना करेंगे तो 8x square minus 8x square क्योंके minus का जिना बढ़ा है 4x बढ़ा है और 4x से 2x को घटाएंगे तो 2x और minus का जिना बढ़ा है इसलिए minus 2x आई हो का आपुलो को समझ में आ रहा होगा और समझ में दिक्कlt होती है और आपलो कॉमेंट में उसमें कॉमें केंथे आपलो को बनाने के बढ़ा हूं लेकिन आपलो को समझ में आना जोई है ठीक है बढ़िया x और यहां पर बढ़िया 2, तो x x plus 2 minus, यहां पर हम लोग common लेंगे 4, यहां पर बढ़िया x, minus minus के हो जाएगा plus, और यहां पर बढ़ जाएगा 2, ठीक है? अब मैं समझाती हूं कि common हमने कैसे लिया, बहुतो को बहुत student को common लेना भी नहीं आता, लेकिन आना तो देखिए, x को x से गुना करेंगे, x2, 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 आप लोग प्ले लिस्ट में जाके ढून लीजेगा या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दियो रहा हैं कि अब आगे बढ़ते हैं अब देखें एक्स प्लस टू इसको भी हम पॉमरे लेंगे एक्स प्लस टू क्या बदिगा इहां पर बदिए एक्स और इहां पर बदिए माइनस फूर एक्स माइनस फूर अब हमें क्या कहा गया था हमें कहा गया था कि हमें निकारना है सुन्याम सुन्याम निकारने के लिए यह लिखेंगे, यदि x plus 2 बड़ाबर 0 यानि सब फ utilities ये x plus 2 बड़ाबर 0 तो x बड़ाबर क्यों जाब़ा माइनस 2 ठीक है अब इस पर को लेएंगे x plus 4 बड़ाबर 0 तो x बड़ाबर क्यों हो जाब sorry आपके माइनस है, x minus फोर बराबर जिरो तो फोर हो जाएगा अब सुन्याम को हम लोग कैसे लिखते हैं यहां पर हमें दो सुन्याम को मिला है तो हम लोग सुन्याम को एक सुन्याम तो एक सुन्याम को हम लोग अलफा से दूसरे सुन्याम को बीटा से सुचित करते हैं सुन्याम सुन्यांग दो तरह का होता है अल्फा और बीटा आप लोगों को याद रखना है ये अल्फा कहलाता है ये बीटा कहलाता है ठीक है अल्फा बीटा और किस सिंबॉल से सुचित किया जाता है वो भी आप लोगों को ध्यान रखना है अल्फा बीटा अब देखें गोशिन की तरफ करते हैं कहा बया है था कि सुन्याग याद कीजिए नित तो इवार बहुत पर दो के सुन्याग याद कीजिए और सुन्याग को तथा गुनाग को सुन्याग minus 2 are 4 और गुनाग देखी क्या है गुनाग यहाँ पे minus 2 है, minus 8 है और इहां पर 1 है, x square minus 1, sorry, x square को 1 x square माल सकते हैं तो सुन्यांग क्या हो गया, ये 1 हो गया, ये जो minus 2 है, ये सुन्यांग हो गया और minus 8 हो गया, तो कहा गया है कि सुन्यांग तथा गुनांगों के बीच की सम्मझ की सर्तता की जाच कीजिए अब हमारे पास alpha के है, minus 2, beta है, 4, अब देखें क्या करते हैं, alpha plus beta का, यानि alpha plus beta है, alpha और beta का योगफल क्या होता है, योगफल बराबर होता है, minus b बटे a के, ये formula और इन्थ हो गया, ये formula आप लोगों को याद रखना है, ठीक है तो देखें, alpha के था हमारे पास, minus 2, और beta था 4, ठीक है, अब minus b, देखें, b क्या है, इहाँ पर a 1 है, b minus 2 है, और c 8 है, ठीक है अच्छा, इक पर लिक देती हूँ, a बराबर है 1, b बराबर है minus 2, और c बराबर है minus 8, ठीक है, minus 8 अब देखें, minus b है यहाँ पर, यानि minus, और b क्या है, minus 2, minus 2 लिखेंगे, और a हमारे पास 1 है, ठीक है, minus 2, plus 4 करेंगे, तो क्या जाएगा, 2 आजाएगा, और minus minus, plus हो जाएगा, और 2 हो जाएगा, देखें, अब lhs, बराबर आता है rhs के, तो यह जो हमारा solution है, वो सेंक्रा, और rhs में कोई दूसरी सेंक्रा, यानि मोंके तो और पर अगर कहा जाए, कि lhs बराबर नहीं होता rhs के, तो आपको solution बिल्कुल गलत होता है, और यहाँ पर lhs बराबर rhs आया है, यानि हमारा solution बिल्कुल सही है, और हमें कहा गया तो कि संबंदों की सत्ता की जाज करनी है, यह कहलाता है संबंद, यानि अल्फा और बिटा का योगफल होता है, वो माइनिस b बठे एक के बराबर होता है, ऐसे हमने संबंद की सत्तता की जाज कर ली, फिर देखिए, और एक होता है, अल्फा प्लस बिटा, यानि अल्फा और बिटा का योगफल देख क्या होता है, c बटे 1, c बटे 1 के बराबर होता है, ये हो गया एक फॉर्मूला, इसको भी याद दखना है, आप लोगो ठीक है, ये भी एक संबन हुआ, अब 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 इतना था, minus 2, और भी ता 4, c क्या था हमारे पास minus 8, c था minus 8, और 8 इतना था, 1, ठीक है, अब 4 को 2 से कुना करेंगे, तो 8, और minus है, minus 3, और इहाँ पर बजिया, minus 8, तो देखे, LHS बराबर आया है कि नहीं, RHS, तो इस तरह से हम लोग जांच करता हैं, ठीक है, I hope आप लोगो समझ में आ रहा होगा, तो ये था question number 1 का section number 1, तो चलिए आप आपके बढ़ता ह section number 2 की तरह, अगर आप लोगो दिक्कत होता है, तो आप लोग बटाया कीजिए, क्योंगी ये chapter important है, लगभग 4 marks के लिए तो इस exercise से, exercise 2.2 या 2.3 तो बहुत important है, 2.2 से भी कभी का बार कोशिन बहुता है, तो आप लोग समझने की चाहिए, अगर एक आप लोग समझ जाता ह है, तो आप लोग को बनाने में कोई दिक्कत होगी ने, और मैं पड़ी सिच कहना चाहते हूं कि इस YouTube का चैनल से एक Instagram लिंक है, तो अगर आप लोग चाहे तो महां पर भी जाके follow कर सकते हैं, message कर सकते हैं, और एक काम कीजिएगा, जब भी message कीजिएगा, तो इस चैनल का ना जबूर डिस्क्राइब कर जिएगा, तब भी मुझे समझ में आएगा कि आप लोगों में से किसी ने message किया, ठीक है, description में लिंक में जाएगा आप लोगो, तो question no.2 में 4su-4s plus 1 है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग करते हैं कि, जो मात्य पक्त है उसको दो भागों में विभागत करते हैं, तो 4s square को, minus 4s को minus 2s और minus 2s में विभाज़त करेंगे, दो दो पन मिल गया, अब क्या करेंगे, common लेंगे, ठीक है, यहाँ पर common आ जाएगा 2s, ठीक है, 2s common आ गया, तो यहाँ पर क्या बजिया, 2s बजिया, यहाँ पर बजिया, 1 और यहाँ पर minus है, यहाँ पर तो कुछ common नहीं है, 1 common लेंगे, और यहाँ पर हो जाएगा 2s, प्लस माइनस होगा, यह प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा, और यहाँ पर बजिया, बहुत इसी है, अब देखे, 2s माइनस 1, 2s माइनस 1, common में आ गया, 2s माइनस 1, यहाँ प 2s-1 बड़ाबर 0, फेले इस पर कुल गए, ठीक है, तो s बड़ाबर क्या हो जाएगा, माइनस 1 दस बजल जाएगा, और ये 2 जो है भागा में आजाएगा, तो 1 बटे 2, एक सुन्या क्या निकला, अलफा 1 बटे 2, ठीक है, अब दूसरे अपर लेंगे, 2s-1, आएगा तो सेम, लेकर हमें बनाना होगा, तो s बड़ाबर हो जाएगा, 1 बटे 2, यानि बीटा भी हो गया, 1 बटे 2, अलफा हो गया, 1 बटे 2, वो बीटा हो गया, 1 बटे 2, ठीक है, ये ध्याण रखिए, अब अलफा प्लस बीटा, है, 1 बटे 2, बीटा है, 1 बटे 2, माइनस B क्या हो गया, देखे, B है, माइनस 4, माइनस 4, और यहां भी है एक माइनस, और हम माइनस लिखेंगे, A बढ़ाबर है 4, 4, अब इन तोनों को भी इस रेंजल नौसर, तो 2, 1 हो गया, यहाब क्वे, 1 प्लस 1, अब माइनेस माइनेस हो जाएगा, प्लस 4, 4 बटे 4, तो 1 प्लस 1, 2 बटे 2, 4 बटे 4, ये डिभाइड हो जाएगा, ये डिभाइड हो जाएगा, तो 1 हो जाएगा, ये भी डिभाइड हो जाएगा, तो 1 हो जाएगा, यानि 1 बटे 1, वायाबर 1 बटे 1, LHS बरावर है RHS के, अ अब हमें alpha into beta लेकर देखना है alpha into beta बराबर होता है c बठे a के alpha कितना था? 1 बठे 2 beta था 1 बठे 2 c बठे a c क्या है? यहां पर 1 और a है 4 c है 1 और a है 4 1 को 1 से गोना कहेंगे तो 1 2 को 2 से गोना कहेंगे तो 4 सब्सक्राइब निकाल लिया है अलफा वन बेटे टू बीटा वन बेटे टू और सत्यता संबंदों की सत्यता की जाड़ भी कर दिया है यह था एक्सरसाइज सारी मतलब सेसें टू कोशिन नमर वान का अब चलिए आगे बैठते बहुत इजी है सिर्फ समझने की देर है ठीक ह सिक्सन नमर त्री सिक्स एक्स स्क्वेर माइनस थ्री माइनस थ्री और माइनस स्वेन एक्सर टू कर अब देखे बाएगे अब बात आती है कि मैंने लोगो स्टैंडर्ड फोर्म सुम्ठाइ रा था ax स्वेर प्लाज टी सी बड़ाबर जीरो थीक है सिक्स स्टैंडर्ड फोर्म में नहीं लग ता है इसक्स्टैंडड फोर्म क्या होना जाएगा इसक्स्टैंडडर्ड som klil now चिए यह 6x square minus 7x minus 3 यह standard form में होना जोगी है, ठीक है यह standard form में आ जगा, अब ठेके, minus 7x को हमें ऐसे दो भागों में बाटना है, जो कि 6x square और minus 3 को गुना करें दो तो कितना आएगा? minus 18x square, यानि minus 7x को हमें minus 18x square, यानि minus 7x को ऐसे हमें दो भागों में बाटना है, जो कि गुना करके minus 18x square आएगा, तो मैं minus 18x square को 9x square और 2 x, 9x और 2x को अगर हम लोग गुना करते हैं तो minus 18x square आएगा, ठीक है, अच्छा, प्लस minus अभी रहने देते हैं, ठीक है, 9x और 2x को गुना करेंगे, तो हमें 18x square मिल गाएगा और 9x से 2x को minus करेंगे तो minus 7x आएगा, है कि नहीं? अच्छा, मतलब 7x आएगा, अब क्या करेंगे, minus 7x को हम लोग लिखेंगे, 6x square यह जो 9x को minus 9x लिखते हैं और 2x को प्लस 2x लिखते हैं और minus 3 करते हैं ठीक है? अब देखें, अब minus का चीन बड़ा है तो इसलिए minus 7x आजाएगा, ठीक है बहुत सिंपल था, अब इन दोनों के भी चिलेंगे common, तो common के क्या आजाएगा, यहां पर आजाएगा, 3 आजाएगा और x आजाएगा, तो इहां पर क्या बड़ी है? 2x minus, इहां पर आजाएगा आप लोग 3, आप लोग चिक कर सकते हैं, 3x को 2x के साथ गुना करेंगे, तो 3, 2, 2 हो जाएगा 6, और x को x square, यहीं 6 x square, 3x को 3 के साथ गुना करेंगे, तो minus 9x आजाएगा, प्लस है, प्लस दिए, इन दोनों के भी चुल common नहीं आ रहा है, तो one common ले सकते हैं, और यहां पर क्या के अगर यह 2x minus 3, अब देख 2x minus 3, तो यहां पर common आगे 2x minus 3, क्या के अगर यह अब अपर ने 3x और प्लस 1, तो इसको यहां पर लिख देंगे 3x plus 1, ठीक है, सबसे पहले हम लोग निकालते हैं सुन्यां, तो सुन्यां कैसे निकालते हैं, लिखेंगे, सबसे पहला पर हम लोग क्या लेते हैं, 2x-3 यदि 2x-3 बटे-0 तो x बटे-3 प्लस-3 में चेंज हो जाएगा और ये 2 जो है ये भागा में था अब देखिए अलफा हो गया 3 बटे-2 अब इस पत को लेते हैं 3x-1 तो क्या हो जाएगा 3x ऐसे लिखते हैं 3x-1 बटे-0 तो x बटे-1 minus 1 बटे-3 बीता हो गया हमारे पास minus 1 बटे-3 ठीक है अब हमें हमारे पास सुन्याग तो निकल लिए अब हमें क्या करना है इसके समन्दों भी सज़टा पिजाज करनी है 3 बटे-2 बीता है minus 1 बटे-3 ठीक है ये तो समन्द में आग गया अब देते हैं यहाँ पर हमारे पास क्या क्या है A बराबर 6 इक वर लिख लेती हूं मैं A बराबर 6, B बराबर माइनिस 7 और C बराबर माइनिस 3 अब अलफा और बिटा का योगफल बराबर होता है माइनिस B बटे A अब जितना मान है उसको लिखते हैं अलफा 3 बटे 2 प्लस बीटा है माइनिस 1 बटे 3 B है माइनिस 7 और A है 6 इननों के भी चलिएंगे लॉस हो तो आएगा 6 2 को 6 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 3 और 3 को फी 3 से गुना करेंगे तो 9 प्लस माइनिस माइनिस होगा इनको सिम्बॉल का बहुत ध्यान रखिएगा प्लस माइनिस अगर थोरी भी करती होती है तो आपका फूरा सॉलूशन गलत निकल जाएगा अब लेके 3 को 6 से डिवाइड करेंगे तो 2 फी 2 को बंटे सतुना करेंगे तो 2 यहाँ आपके हो जाएगा 7 बंटे स्टीक्स amak वान देख लिया क्या देख लिया, अल्फा अर्बिटा का योगफल का समग हमने जाच लिया, अब अल्फा और बीटा के गुननफल का हमें समग जाचना है, जो की बराबर होता है C बटे A के, अल्फा क्या था, 3 बटे 2, और बीटा था, माइनस 1 बटे 3, C था माइनस 3, A था 6, बिल्कुल लग प्रूब होता है और हुमने संबंध की सत्ता था फिजाच कर ली संबंध आपस में बिल्कुल सत्त है तो ये था सेक्षन नमबर 3 ठीक है अब आगे बढ़ते हैं देखिए सेक्षन नमबर 4 बिल्कुल अलग किसमता है अनलग वैसे तो कुछ है नहीं बस थोड़ी सी इतना गौर तरने वाली बात है कि 4u square प्लस 82 ठीक है अब रही सबसे पहले करते थे बहुपत के साथ कि इसके मंध्रपक बिभग को हम लोग शड़ी मतला जो मंध्र में होता था मंध्र में जो पत होता था हम इसको मंध्रपक बिभग करते थे लेकिन हाँआ पर हमारे पास दो ही पत है अब दो पत है तो इ तो अब देखिया हमें सुन्यांत भी निकालने के लिए हमें कम सकम 4 पत्तों चाहिए उसके लिए 2 पत्तों चाहिए पहले तो क्या ख़़एंगे सबसे इजी चारिका पनाएंगे इन दोनों के विच ले लेंगे अब हमें दोन मिल गया अब हम लोग सबसे लिखेंगे यदि 4u बड़ाबर 0 तो u बड़ाबर क्या हो जाएगा 0 बटे ये गुना में था ये भागा में आ जाएगा 4 याननि किसी भी सैंट्खिया को हम लोग अगर 0 से भागा देते हैं या फिर 0 से गुना करते हैं तो यह जिलो में बगर जाता है यानि यू बड़ाबर 0 तो एक सुन्याद निकल के आ गया अलफा बड़ाबर 0 ठीक है अब 4 यू लिए अब यू प्लस 2 लेते हैं यदि यू प्लस 2 बड़ाबर 0 तो यू बड़ाबर हा जाएगा माइनस 2 तो बीटा आ गया हमारे पस माइनस 2 अब चलिए अलफा बड़ाबर 0 बड़ाबर क्या total अलफा प्लस बड़ा माइनस D है तो B क्या है? हमारे पस 8 तो माइनस 8 हो जाएगा और A बड़ाबर है 4 अब देखिए प्लस माइनस माइनस तो माइनस 2 अगर डिवाइट करते हैं तो यहां पर आजाएगा माइनिस टू LSS बराबर RHS आया है माइनिस माइनिस आपस में काट भी सकते हैं आपलो या फिर इतना दूदी छोड़ सकते हैं तो LSS बराबर RHS आगया अब अलफा इंटू बीटा देते हैं अलफा इंटू बीटा बराबर C बर्टे A अलफा क्या है नहीं हमारे पस अलफा है जिरो अलफा है जिरो और बीटा है माइनिस टू अब C देखें इस बहुपन में जो C हमें नजर आई नहीं रहा है यानि C है ही नहीं तो C को हम लोग 0 मालेंगे और A क्या है हमारे पस 4 तो देखें 4 अब मैंने अभी अभी बताया कि किसी भी सेंटा को अगर हम लोग गुना करते है 0 के साथ चाहे हो प्लस हो या फिर माइनस तो 0 ही आता है तो 0 यहां भी भागा हो जागा 0 पाया ना LHS बढ़ाबर RHS के तो ऐसे हो गया सेक्षिन नमर 4 भी स्वाइब ठीक है अब जड़ी जड़ी सेक्षिन नमर 5 देख लेजा है सेक्षिन नमर 5 क्या है P स्क्वार माइनस 50 ठीक है अब यहां पर देखें हां पर भी हमारे पास है दो पर मद्धबग भी बगद कर नहीं सकते है और हम पर common लेने बारी भी common लेने के लिए कोई सेंख्या नहीं है common में भी लेंगे तो एक आएगा तो इस तरीके से तो बात बढ़ने की नहीं है हम लोग क्या करेंगे हम लोग T स्क्वार को A स्क्वार माइनस 15 को हम लोग क्या लिए सकते है कि T माइनस रूट अंडर 15 और यहां पर T माइनस प्लस रूट अंडर 15 एक बार A स्क्वार माइनस B स्क्वार क्या होता है A स्क्वार माइनस B स्क्वार को हम लोग क्या लिए A माइनस B इन्टू A प्लस B ठीक है ऐसा लिएता है कि नहीं लिएता है अब देखिए T स्क्वार तो A स्क्वार बिल्कुल बढ़ाबर लग रहा है कि χaam et square था बसलब a square एंगा t square है तो हम लोगों ने यहां पे t t लिख लिया a square को a लिख लिया हमने तो है t square को t t लिख लिया अब बाद घाए कि फिप्टीन 15 पे यहां पे square है नहीं तो हम लोगोंने 15 को root under 15 क्यों लिखा यह पे minus root under 15 और plus root under 15 तो देखिए, रूट अंदर 15, B feelking, B2 को हम लोगों ने क्या लिखा, अब रापर ब्लीम-to-into, ब्लीम-to-be लिखा, ठीक है, अब क्या है हमारे पस, 15 है, ठीक है, 15 को हमने क्या लिखा, रूटंदर 15, इन्टू रूटंदर 15, ठीक है, यही लिखा, बन distill तर्फिप्टेन करेंगे, फिर उसक बर्ग मुल निकालेंगे, तो 15 आयगा की नहीं आयगा? ठीके, आप लोगे लीचे का लेजेगा, तो बर्गों चेक कर सकते हैं रूँट 15, रूँट 15 को गुना कीजेगा, जिसना सन्क खेले औसका बर्ग मुल निकालेगा, तो 15 ही आना है तो 15 को root 15 इंटो root 15 लेख सकते है ठीक है ये पहले भी मैं समझा जुकी हूँ चिप्टर नमबर लिखेंगे यदि T-15 बराबर 0 इसको पहले पर इसको लिए तो T बराबर क्या जाएगा root 15 यानि alpha कितना निकल गया यहाँ पर alpha निकल गया root 15 ठीक है अब beta निकलने के लिए हम लोग लिखेंगे दूसरे पर को लेंगे T plus 15 T plus 15 बराबर 0 तो T बराबर क्या निकल जाएगा P बराबर निकल जाएगा minus root 15 ये निकल गया लोग यहाँ पर काम करते हैं इसको beta और इसको alpha मान देते हैं ठीक है बात तो same है लेकिन एक बात सम्हद में आएगे आप लोग को इसको beta और इसको alpha मान देते हैं अब देखें alpha plus beta alpha plus beta minus 15 plus 15 क्या अज़ाएगा चाज़ेगी लिखते हैं alpha plus beta बराबर क्या अज़ादर minus b alpha है alpha है minus 15 और beta है plus 15 minus b बटे a minus b बटे a क्या हो जाएगा अब देखें b तो हमारे पास है इने क्योंकि ये हो गया a x square और ये है c अब minus b हमारे पास है नहीं तो 0 मालेंगे और a मालेंगे 1 अब minus 15 plus 15 बटे हो जाएगा 0 को 1 से divide परेंगे तो 0 आएगा यानि 0 बटे 0 तो lhs बराबर rhs हो गया alpha plus beta ये तो हमने देखें लिया अब क्या रहेंगे हम alpha और beta का गुनांग c बटे a alpha है minus 15 और beta है plus 15 c हमारे पास है minus 15 और a है 1 अब जैसे कि मैंने बोला था कि root 15 को root 15 के साब गुना करेंगे तो 15 आएगा 15 आएगा और यहां पर minus साब minus 2 बराबर यहां भी हो जाएगा minus 15 बराबर यहां भी हो जाता है lhs बराबर rhs के ठीक है यह बन गया section number 5 अब section number 6 आप लोग देखें खुद बना सकते हैं section number 6 मैं समझा देखें बच्की क्या है आगे आप लोग खुद बनाएगे गए यह आप लोग का home बढ़ रहा क्या है 3x square minus x 3x square minus x और क्या है minus 4 अब देखें यह standard form में तो है यानि हमें minus x को ऐसे दो भागों में बिभाजित करना है जो की ax square c के गुणां के रूप में आए यानि ax square को plus t से गुणा करेंगे तो कितना आएगा 12x square 12x square को ऐसे दो भागों में हम लोग बिभाजित करेंगे जिसको गुणा करने पर 12x square आएगा और plus या पर minus करने पर minus x आएगा तो अगर हम लोग 4x और 3x को आपस में गुणा करेंगे 12x square आएगा और 4x को 3x से minus करेंगे तो x आजएगा ठीक है तब देखें 3x square को हम लोग क्या रिख सकते हैं माइनेस x को हम लोग माइनेस x को प्लस 3x लिख सकते हैं और माइनेस 4x लिख सकते हैं और माइनेस 4 देखें 3x से minus 4x करेंगे तो माइनेस x आजएगा और यहां पर बच जाएगा x यहां पर बच जाएगा 1 यहां पर कॉमन क्या ले लेंगे 4 कॉमन ले लेंगे तो यहां पर बच जाएगा यहां पर माइनस माइनस प्लस और यहां पर बच जाएगा 1 अब देखिए सुन्यां के लिए दोन मिल गया लिख लीज़ेगा यह एक्स प्लस 1 बढ़ाबर 0 तो एक्स बढ़ाबर माइनस 1 यानि अद्वा निकल गया और एक पद होगा 3x-4 तो उसका बीटा क्या निकल प्लस 1 बटेट तो फिर समनती सर्थ दागिजाट आप लोग खुट बखुट कर सकते हैं ठीक है कोशन नमबर 1 तो साल हो गया अब चलिए कोशन नमबर 2 की तरफ तो जेखिए आप लोग कोशन को पढ़िए सब्स पहरे की क्या कहा गया है कोशन में कहा गया है कि एक विधा बहुपत दिया गया था और उसका हमें सुन्याग निकालना था लेकिन यहां पर हमें सुन्याग का गुननफल और सुन्याग का योग दिया गया है प्रमंग से सुन्याग की योग तरफ सुन्याग का गुननफल दिया गया है हमें दो इक विधा बहुपत निकालना था चलि क्या दिया गया है वन बाई 4 ठीक है और अल्फा इंटू बीटा इन धां यह है, minus one, हमें इसका दो इघार बहुपर निकालने का formula होता है, जो की होता है, यहाँ पर मैं लिखती हूँ, दो इघार बहुपर, ठीक है, इसको निकालने का formula होता है, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ठीक है, x square minus alpha plus beta into x plus alpha plus beta, यह जो हो गया, यह एक formula हो गया, जो की आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, यह हो गया, दो धार बहुपर को निकालने का formula, तो देखेए, अब हमारे पास यहाँ पर formula तो उप्लब्द है, और यहाँ पर हमारे पास alpha plus beta और alpha into beta यहाँ पर ओरड़ी दिया गया है, तो हम लोग आशने से दुलखात बहुपर को निकाल सकते हैं, सबसे पहले समय का, यह सबसे पहले अबर formula को लिख लिएते हैं, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ठीक है, अब x square के जबाँ तो x square भी लिखेंगे minus alpha plus beta कितना है, 1 by 4, तो 1 by 4 हो जाएगा, अब into देखे, x है, तो x को यहाँ लिख लेंगे plus है, plus alpha into beta कितना है, minus 1, इसको minus 1 लिख रहे हैं, ठीक है, तो x square x square हो जाएगा minus, 1 by 4 है, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, x by 4 लिखेंगे, plus minus क्या हो जाएगा, minus 1, अब देखे, किसी, आप लोगोंने motion number 1 में देखा, कि किसी भी दुईघार बहुपद में बटे नहीं है, तो इसको क्या करेंगे, हम लोग इस समिकर्ट को लिखेंगे, समिकर्ट या फिर लिखेंगे, बहुपद के सभी पदो को, सभी पदो को, देखिए, यहाँ पर 4 है, ठीक है, तो बटे में जो भी सेंख्या आएगी, यह बटे में 4 आई है, तो हम पूरे बहुपद के सारे पदो को 4 से गुना करेंगे, बहुपद के सभी पदो को 4 से गुना करने पर, ठीक है, अब लोग को बात में समझ मायाएगा, थी हम लोगों ने 4 से गुना Q किया, तो देखिए, एक्स स्क्वर को 4 के साथ गुना करेंगे, तो कितना आज आएगा 4x स्क्वर, 4x स्क्वर आएगा, माइनिस x बटे 4 है, उसको 4 से गुना करेंगे, तो 4 इंटू x बाइ, 4 आएगा, माइनिस 1 को 4 के साथ गुना करें तो 4 डाइड है अब देखें यह 4 और यह 4 दिभाइड हो जाएगा तो क्या बढ़ गया है यहां पर 4x स्क्राइर माइनिस x माइनिस 4 यह जो हमें मिला है यह तो इथा बहुपत है असर में तो अब लोगों ने इस बहुपत को 4 स्क्राइड क्यों किया ताकि यह जो 4 था यह दिभाइड हो जाए और बहुपत हर जाए तो x स्क्राइड माइनिस 4 तो यह तिसमें बदल गया 4x स्क्राइड माइनिस 4 अगर फिर देंगे कोशिन नमर 1 की तरह अगर इसको स्वाइड करते हैं पर सुनाम दिखाते हैं तो अलपा क्रस बीटा यानि एक अलपा क्रस बीटा इतना आएगा और अलपा इंटू बीटा माइनिस 1 आएगा ठीक है आप लोग चेक भी कर सकते हैं अपना स्रुशन सही है की कलर से ठीक है रचेक करने के लिए तो यह सिक्षिन नमर 1 मैं गया कोशिन नमर 2 जो आओ बहुत सिंपल सा है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं आप लोग यह जो फॉर्मूला है एक स्कॉर माइनिस अलपा प्लस बीटा इंटू एक स्क्लस अलपा इंटू बीटा ठीक है सेक्षिन नमर 2 में क्या है रूट 2 और 1 बटे 3 यानि अलपा प्लस बीटा क्या है रूट 2 और अलपा इंटू बीटा है 1 बाइट 3 ठीक है अब क्या करेंगे फॉर्मूला के अनुसार सभी मानों को उसका अनुसार बैठा दे जाएंगे अलपा प्लस बीटा क्या है रूट 2 तो रूट 2 हो गया एक्स है तो एक्स लिखे प्लस है और अलपा बीटा है तो 1 बाइट 3 अब देखे बटे में क्या आया है बटे में आया है जी अब क्या करेंगे हम लोग सभी बदों को बहुपत के सभी बदों को तीन से गुना में लिखना है कि भुपप के जबी पदों धीन से गुना करने पर श्मैंक है मैं 他रीटे की लीखती हूँ भुपाइध से गुना करने पर 20 है यह अपे टायर से गुना करने पर 밝? बहुपप के सवर्मन टीन से गुना करने पर क्षजीए x square तो 3 से होना करेंगे तो 3x square हो जाएगा minus root 2x को 3 के साथ होना करेंगे तो 3 root 2x हो जाएगा plus 1 मते 3 है इसको 3 के साथ होना करते है तो 3 3 divide हो गया तो इहां भी क्या बद गया 3x square minus 3 root 2x plus 1 यह जो निकला है यह जो इधाद बहुपर है और अगर इसको swap करेंगे तो alpha plus beta में आएगा root 2 और alpha into beta में आएगा 1 बटे 3 तो इसी तरह section number 2 भी ख़दम होता है question number 2 का चलिए आगे बढ़ते हैं बहुत easy है इसमें कुछ करना ही नहीं है आप लोग को बस formula याद रखेना है फिर mark रखाना है फिर अपने आप बंचे चला जाएगा section number 3 में है alpha plus beta 0 दिया गया है और alpha into beta है root 5 ठीक है root 5 तो चलिए अब देख लेते हैं मारे फिर्स formula क्या है x square minus alpha plus beta into x तो x square minus alpha plus beta into x अब देखिए alpha plus beta कितना है 0 है बठीक है लिख देती हूँ into x plus alpha plus beta alpha plus beta root 5 x square अब देखिए किसी भी सैंख्या को चाहे वो अचर हो या चर हो उसको अगर 0 से गुना करेंगे तो वो 0 ही आएगा तो इसको लिखने का कोई मतलब नहीं मनता है तो अगर मन लेते हैं कि minus 0 लिखते हैं फिर plus root 5 लिखते हैं तो 0 तो हटना ही है तो हम लोग डाइरिक लिख सकते हैं कि plus root 15 तो ये आगया हमारे पास दिर्खाग बहुपर ना इसको किसी सैंख्या से गोना करना है क्योंकि इस मतलब इस भाउपर में पटे में भागा में कुछ ही नहीं तो हम इसे इतना ही रहने नेगे इसको किसी भी सैंख्या से गोना करने की और इसको आगे बढ़ाने की ज़रुद नहीं है तो यह था question number 2 का section number 3 पाठीक है तो क्या था? 0 और root 5 जिसका answer निकल चुगा है x square plus root 15 चली अब आगे बढ़ते हैं अब देखे question number 2 का section number 4 देखते हैं तो alpha plus beta दिया हुआ होगा और alpha into beta दिया होगा ठीक है तो alpha plus beta भी 1 दिया गया है और alpha और beta भी 1 दिया गया है तो भबन दिकाने लिए हमारे पास formula उगलब है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta तो x square भो? x square लिखेंगे minus है alpha plus beta 1 है और into में x है ठीक है? into में x है फिर plus या plus लिखेंगे alpha beta 1 है देखिए x square minus 1 x plus 1 इसमें भी बहुपत के किसी भी पत में बटे में यानि by में कुछ भी नहीं है तो हम लोग इसे इतना ही रहने देंगे इसको आपे बढ़ाने की कोई जरूर नहीं है नहीं किसी पत को किसी दूसरे संख्या से गुना करने की हमें जरूर रहत है ठीक है? तब अब चलिए आगे बढ़ते ही है हो गया section number 4 अब अब इसे नबर 5 है माइनेस वन बटे 4 अलफा प्लस बीटा है माइनेस वन बटे 4 ठीक है? माइनेस वन बटे 4 और अलफा बीटा है वन बटे 4 तो देखें बभुपत को निकालने का फॉर्मिला क्या है हमारे बास? एक्स स्क्वेर माइनेस अलफा प्लस बीटा इंटो एक्स प्लस अलफा बीटा तो एक्स स्क्वेर को एक्स स्क्वेर लिएंगे माइनेस अलफा प्लस बीटा है माइनेस वन बटे 4 माइनेस माइनेस का हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो वन बटे 4 गुना में है, alpha plus beta के साथ x गुना में है, तो इसको x गुना लिखे है, और alpha plus beta है, 1 बटे 4, अब देखिए, गौर्ण करने वाली बात यह है, यहाँ बटे के दौर्टे 4 होगा, तो इस बहुपद में हमें पता रहे कि किसी भी बहुपद में, यहाँ बटे के दौर्टे के करने पर, आप लोग को पूरा लिखना है, आप लोग लिखिएगा कि बहुपद के सभी पदों को चार से गुना करने पर, ठीक है, मैंने बस लिखा कि चार से गुना करने पर, आप लोग को पूरा लिखना है, तो देखिए, फोर को एक्स स्वार्टे साथ गुना है, अब 4X2 एक प्लस या ब्लस एक 1 बाट्टे 4 को 4 के साथ गोना करेंगे ठीक है तो क्या हो जाएगा यह 4 यह 4 यह 4 दिवाइड हो जाएगा और यह 4 यह 4 यह 4 दिवाइड हो जाएगा ये था सेक्षय नम नम्बर 5 अप देखिकिन 9 5 में है 6 सेक्षय नम्र 6 में अल्फा प्रज बीड़ ह। हम पर दिया है 4 दिया घए और आलफध में जाय कीजिएगा इसको शुक्क दिया है आप नोगो क्या दिवा सूझा के आप पर हमारे बश इस बहुपद दिया है मतलब बहुपत का फॉर्मुला दिया गया है अब बहुपत के फॉर्मुला के अनिशाय आप लोगो मान बठाना है और अपने आप लोगो सॉल्ड करना है तो यह आप लोग खुद कीजिएगा सेक्षा नमबर 6 चीक है यह मैं नहीं बता रही बहुत इसी है आप लोगों समझ कीजिए और हां जो वीडियो को लाइक करना ना भूले हमारे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो आज के लिए बस इतना ही